वहां पर सब्जी मंडिक से रोज उड़ा आता है करीब दूस्तों किलो रोज 500 किलो करीब खार निकलती है इस मशीन से और शहर में रेज़ेंचे लेडर में जाता है जहां पर रोज खार 15 रुपे किलो बिख जाती है तो यह एक role model है जो आप सब आशिपूर विजर्ट करके देख सकते है कि किस तरह collection, treatment and monetization of waste is already being done by ULB और अगर आप सिंद्र घड़े लाएंगे इसमें तो आप देखेंगे कि 100 रुपे किरों के साथ से जो बिकड़ाएं तो इनका महिने का income कम से कम नहां करके 25 सबाव पे आ रहा है अब इसमें एक operator लगता है जो दिनने 5 से 6 रुटे काउं करता है बिजली का बिल आता है करीब ताता हजार हुए तो आप electricity और labor cost को भटाने के बाद भी देखेंगे तो ये technology financially viable है इसमें cabinet से रभ यह है कि ULB को capex करना पड़े जाओ जो operating cost है वो बिल्कुल घार पेशने से पूरा हो जाता है से रभ जो machine की cost है वो ULB को cover करना होता है और अल्यदी हमारे काफिक साने ग्रात है उतराचंड में ULB